I am sorry guys, पहले जो मैंने वीडियो अपलोड की थी उसमें दरअसल ऑडियो नहीं आ रहा था। उसकी वजह है कि मेरी एडिटिंग में ही कोई प्रॉब्लम हो गई थी। इसके बाद मैं उसे री अपलोड कर रही हूँ, जिसकी वजह से मुझे सब कुछ दोबारा से करना पड़ा। So by the way let's begin. सबसे पहले हम स्टार्टिंग में ही देखते हैं, रिम को सब कुछ पता चल गया होता है कि जो ह्यूनू है दरअसल वो एक लड़का है। यहाँ पर उसका मुंह बंद कर लेता है और कहता है कि प्लीज़ चिल्लाना मत, और मैं तुमसे ये प्लीज़ कर कर बोल रहा हूँ बिकॉज़ मैं नहीं चाहता कि सबको मेरी सच्चाई पता चल जाए। और कहता है कि अभी मैं बीमार हूँ तो मैं ठीक होने के बाद तुम्हें सब कुछ बता दूंगा। ये काफ़ी लंबी स्टोरी है तो तुम्हें समझने में थोड़ा दिमाग भी चाहिए। इसके बाद रिम उसके जागने का वेट करने लगती है बिकॉज़ उसे फीवर है तो उसमें थोड़ी तो इंसानियत है। इसके बाद जब ह्यूनू जाग जाता है तो कहता है कि मैं तुम्हें स्टोरी बता सकता हूँ बट तुम्हें थोड़ी पेशेंस रखनी चाहिए, मैं तुम्हें सब कुछ बाद में बता दूंगा। यहाँ पे रिम कहती है कि नहीं मुझे अभी जाना है। यहाँ पे ह्यूनू कहता है कि प्लीज़ बस चिल्लाकर किसी को बताना मत और मेरा सीक्रेट सिर्फ अपने तक रखना, प्लीज़ किसी को मत बताना। यहाँ पर रिम कहती है कि मैं तुम्हारी हेल्प क्यों करूँ। ह्यूनू कहता है कि तुम्हें करना पड़ेगा बिकॉज तुम सब जानती हो। दैट रिम सोचने लगती है कि अगर उसने किसी को बता दिया तो आयरन के डाई हार्ट फैन उसके आगे पीछे घूमते रहते हैं, वो तो उसे पत्थर उठा उठा कर मारेंगे और जो टाइकल के मेंबर हैं वो तो उसकी जान ही ले लेंगी और वो उसे बुली करने में कोई भी कसर नहीं छोड़ेंगी। इसके बाद उसे भी ये सब कुछ पता था और वो डिसाइड करती है कि नहीं नहीं वो किसी को भी नहीं बताएगी और ये बात सिर्फ अपने तक ही रखेगी। यूनवू की कंपनी भी जाती है, यहाँ पर वो उसके मैनेजर से भी मिलती है। यहाँ पर मैनेजर कहता है कि तुम कौन हो, तभी वो कहती है कि वो आयरन की रूममेट है। यूनवू इतने में बाहर निकल कर आ जाता है। तभी उसका मैनेजर उसका पॉलीथीन से मुंह बंद करने लगता है और कहता है कि छुपो छुपो, तुम्हारी रूममेट यहाँ पर है। यूनवू कहता है कि तुम्हारा दिमाग खराब है, तुम ये सब करना बंद करो, उसे सब कुछ पता है और वो सब कुछ जानती है और ये सभी तुम्ही लोगों की वजह से हुआ है बिकॉज तुमने इसको मेरी रूममेट बनाया था। इसके बाद रिम इन चारों के साथ बैठकर मीटिंग करती है। यहाँ पर यूनवू के अंकल उसे समझाने की कोशिश करते हैं और उसे पूरी तरीके से कन्विंस करने की कोशिश करते हैं ताकि रिम किसी को ना बताए। यहाँ पर रिम कहती है कि इट्स ऑल राइट, वो किसी को नहीं बताएगी। तभी अंकल इस बात की श्योरिटी चाहते थे कि रिम किसी को ना बताए। तभी वो कहते हैं कि तुम्हारी कोई शर्तें हैं। रिम कहती है कि हाँ, आर्यन को ये वादा करना होगा कि वो किसी के दिल के साथ नहीं खेलेगी और किसी को भी हर्ट नहीं करेगी। तभी उसके अंकल कहते हैं तुम चिंता मत करो, आज से ये तुम्हारा सर्वेंट है और उसे सर्वेंट की तरह काम करवाया करो। यहाँ पे यूनू कहता है कि मेरा दिमाग खराब है जो मैं इसकी सारी बात मानूंगा, मैं ऐसा नहीं करने वाला। तभी उसके अंकल कहते हैं कि सोचो बेटा, तुम्हारा ड्रीम ड्रीम तुम्हें आइडल बनना है कि नहीं, अगर बनना है तो ये सब तो करना पड़ेगा। इसके बाद रिम एक चार्ट बनाती है जिसमें उसने सारी कंडीशन लिखी थी जो कि ह्यूनू को परमानेंटली फॉलो करनी थी। के बाद अब रिम को सब कुछ पता चल गया है तो ह्यूनू आराम से ऐसे ही वॉशरूम से निकल कर आ जाता है। वो देखती है कि ह्यूनू तो बहुत ज़्यादा ही हैंडसम है। यहाँ पर वो अपने बाल लहराते हुए सुखा लेता है। तभी वो कहता है कि क्यों तुम मुझे ऐसे क्यों दिख रहे हो, यही ना कि मैं तुमसे ज़्यादा ब्यूटीफुल हूँ। तभी रिम कहती है कि ओ माय गॉड, तुम्हें इतना ज़्यादा एटीट्यूड आखिर आता कहाँ से है।
तभी रिम कहती है कि ऐसे बाहर मत निकल आया करो। ह्यूनू कहता है कि अब तुम सब जानती हो तो हम दोनों कंफर्टेबली रहना स्टार्ट करते हैं। मुझे आयरन बन बनकर वैसे भी सिरदर्द हो गया है, इसकी वजह से मैं चाहता हूँ कि मैं कंफर्टेबली रहना स्टार्ट करूँ। तो दैट आयरन सुबह स्कूल जाती है, यहाँ पर उसके डाई हार्ट फ़ैन उसका वेट कर रहा होता है। तभी वो कहते हैं कि आयरन तुमने जो बूट्स का एडवर्टाइजमेंट किया था ना, मैंने तो खरीद भी लिए। एक कहता है कि मैंने प्री ऑर्डर कर दिए हैं, वो आ जाएंगे। एक कहता है कि मेरी पॉकेट मनी मिलेगी ना तो मैं पक्का खरीद लूँगा, लेकिन तुम बहुत ही ज़्यादा प्रिटी हो। इतने में ही रिम बेचारी आयरन को इन तीनों के साथ देख लेती है और कहती है कि ह्यूनो का दिमाग खराब तो हो रहा होगा। इसके बाद वो भागकर आयरन को अप्रोच करती है और कहती है कि आयरन चलो हम साथ में चलते हैं, एक्सक्यूज़ मी बट मुझे आयरन से कुछ काम है। इसके बाद वो आयरन को लेकर चली जाती है और ह्यूनो से कहती है कि मुझे thank you बाद में बोल देना बिकॉज मैंने तुम्हारी इतनी हेल्प जो की है। हाँ ठीक है। इसके बाद उनको सबको पता चल गया था तो उसे हर बार इसी बात का डर लगने लगता है कि कहीं किसी को पता ना चल जाए कि आयरन ह्यूनू है। वो हर तरह से ह्यूनू को बचाने की कोशिश करती है और ये सब उसे काफ़ी अजीब भी लग रहा था। तभी ह्यूनू उसे अकेले में लेकर आता है और कहता है कि अगर तुम ऐसे ही स्ट्रेंज बिहेव करती रहोगी तो सबको वैसे ही पता चल जाएगा, इसलिए नॉर्मल तरीके से रहो और जैसे चल रहा है चलते रहने दो। और आयरन के डाई हार्ट फैन भी उस पर नजर रखे हुए हैं। वो सोच रहे होते हैं कि रेम जरूर हमारी आयरन को परेशान कर रही है, तभी हमारी आयरन का दिमाग इतना खराब रहने लगा है, इसको तो सबक सिखाना पड़ेगा। बेचारी हमारी आयरन कितना ज़्यादा अनकंफर्टेबल होगी। तीनों उसे देख ही रहे होते हैं। तभी यहाँ पर टाइकल की एंट्री होती है और कहती है कि ओ लूजर्स तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। और हम बात बताएं तो टाइकल और आईसीएल में कभी भी नहीं बनती, बिकॉज इन्हें लगता है कि अगर बायस एक दूसरे को डेट करने लगेंगे तो बेचारे इन दोनों का क्या होगा। इसकी वजह से इन दोनों में कभी भी नहीं बनती और झगड़ा हमेशा चालू ही रहता है। तभी ताइजुन आयरन को अप्रोच करता है और कहता है कि जो डांस परफॉर्मेंस होने वाला है अपने स्कूल में, क्या तुम मेरे साथ पेयर अप होकर डांस करना चाहोगी, हम ऐसे कपल डांस करेंगे। यहाँ पर आयरन कोई भी जवाब नहीं देती, अपनी मुंडी हिलाकर वहाँ से चली जाती है। तभी ताइजुन को लगता है कि ये बात तो बन गई। इतने में ही वो हंसते हुए वहाँ से चला जाता है। ह्यूनू रात के अंधेरे में अपनी प्रैक्टिस करने के लिए हॉस्टल से बाहर निकलता है। तभी रेम उसका आपका खिड़की के बाहर वेट कर रही थी और कहती है कि तुम्हें ऐसे नहीं जाने दूंगी, तुम्हें पता है ना कर्फ्यू के बाद बाहर जाना बिल्कुल भी अलाउ नहीं है और ये बिल्कुल भी सेफ नहीं है। तभी ह्यूनू कहता है कि मैं दरअसल एक बॉय हूँ तो मुझे कुछ भी नहीं होगा। इतने में ही सिक्योरिटी गार्ड यहाँ पे चलाने लगते हैं कि कोई वहाँ पर है, मुझे किसी की आवाज़ आई। आफ्टर दैट ये दोनों वहाँ से भाग जाते हैं। इसके बाद वो लेकर अपनी कंपनी आता है। यहाँ पर वो डांस प्रैक्टिस कर रहा होता है और रिम उसे देख रही होती है। रिम कहती है कि वो ये कितना अच्छा डांस करता है, ये सच है आइडियल टाइप। इसके बाद ये दोनों रूफटॉप पर जाते हैं और अपने कुछ पर्सनल मोमेंट्स शेयर करते हैं। रिम उसे अपनी बातें शेयर करती है, तुम्हें पता है कि मेरा ताइजुन पर क्रश क्यों है। तभी वो बताती है कि जब वो बहुत ही बड़ी बीमारी से गुजर रही होती है और वो हॉस्पिटल में एडमिट थी, तभी ताइजुन ने हॉस्पिटल में छोटा सा प्रोग्राम किया था। यहाँ पर उसने पियानो प्ले कर कर सभी को गाना भी सुनाया था। इसके बाद उसे कहीं ना कहीं लगने लगा कि ताइजुन सच में बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है और ताइजुन ने उसे मोटिवेट रहने की सलाह भी दी थी और उसे कहा था कि वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, जल्दी ठीक हो जाएगी। उसे लगता है कि जब आप किसी बुरी कंडीशन से गुजर रहे होते हो और आपको कोई अच्छा दोस्त या फिर कोई अच्छा दिलासा देने वाला मिल जाए तो आपके लिए एक होप ही काफ़ी होती है और ताइजुन मेरे लिए सच में वही है, इसलिए वो मेरे लिए इतना ज़्यादा स्पेशल है। ह्यूनू को भी सलाह देती है और कहती है कि तुम्हारा डांस अच्छा तो था, तुम काफ़ी अच्छे से कर भी रहे थे, बट अगर तुम थोड़े इमोशंस के साथ डांस करोगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा, बिकॉज ऐसा लग रहा था तुम डांस नहीं डांस के साथ फाइट कर रहे हो। ह्यूनू कहता है कि सच में तुम्हें ऐसा लगा? आयरन कहती है कि हाँ बात मानना है तो मानो, नहीं तो कोई बात नहीं।
रिम को गाना सुनना काफ़ी ज़्यादा पसंद था। इसके बाद ह्यूनवू उसे एक एम पी थ्री प्लेयर गिफ्ट करता है। रिम लेकर काफ़ी ज़्यादा खुश थी। आफ्टर दैट वो इसके लिए उसे थैंक यू बोलती है। यहाँ पर ह्यूनवू कहता है कि कोई बात नहीं, मेरा छोटा सा गिफ्ट समझ कर रख लो। वो कहती है कि तुम्हें उनके साथ डांस करना है, प्रैक्टिस नहीं करनी। यहाँ पर ह्यूनू कहता है कि तुम्हें लगता है कि मैं ताजुन के साथ डांस करने में एक्साइटेड रहूँगा, मुझे तो इससे घंटा भी फ़र्क नहीं पड़ता और आई होप हमारा डांस प्रोग्राम कैंसिल हो जाए। इसके बाद हम सुबह ताजुन को देखते हैं जो कि भाग कर रिम के पास आता है और कहता है कि क्या तुम मेरे साथ डांस करोगी। अब ये मिरेकल हुआ कैसे तो हम बता दें। दरअसल ताजुन को आर्यन ने मैसेज किया हुआ था कि प्लीज़ क्या तुम रिम को भी हमारे साथ इन्वाइट करोगे ताकि हम तीनों एक साथ डांस करें। और आर्यन की कही हुई बात तो ताजुन कभी भी इग्नोर नहीं कर सकता, इसीलिए वो चाहता है कि रिम भी उसके साथ डांस करे बिकॉज़ ये आर्यन का फैसला है। वो कहता है कि क्या तुम मेरे साथ डांस करोगी? रिम कहती है कि हाँ, मुझे चाहिए क्या था, और आर्यन ने उसका एक काम तो कर दिया था। इसके बाद रिम भी काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है। अभी यहाँ पर टाइकल और आईसीएल का कुछ अलग ही प्लान चल रहा था। उन्हें पता है कि उनके जो बायस है वो तो अपनी जगह पे एकदम परफेक्ट है, बट बात बीच में रिम की आ रही है और उसे रास्ते में से हटाना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तभी यहाँ पर आईसीएल प्लान बनाते हैं कि हम रिम को स्टोर में बंद कर देंगे, इसके बाद खेल ही खत्म। एक बार टाइगल का कुछ अलग ही प्लान था। इसके बाद एक ड्रिंक लेकर बेचारी हमारी रिम के पास जाती हैं और कहती हैं कि ये तुम्हारे लिए ड्रिंक दरअसल ये हमारा सॉरी गिफ्ट है बिकॉज हम तीनों तुम्हारे लिए काफ़ी मीन रही हैं। यहाँ पर वो कहती है कि क्या ये तीनों सॉरी बोल रही हैं, मुझे बताया है कुत्ते की दुम कभी सीधी नहीं हो सकती, इसी तरह ये भी कभी ठीक नहीं हो सकती। और मुझे तो पक्का बताया कि ड्रिंक में भी इन्होंने कुछ मिलाकर मुझे दिया होगा, मैं तो इसे फेंकने वाली हूँ, मैं रिस्क नहीं ले सकती। इतने में ही ताजुन पीछे से आता है, उस ड्रिंक को लेकर पी जाता है और कहता है कि आह मेरा गला ना सूखा जा रहा था, थैंक यू सो मच. इसके बाद क्या था, ताजुन का पेट खराब होना स्टार्ट हो जाता है बिकॉज उसकी डाई हार्ट फैन ने उस ड्रिंक में कुछ ऐसी दवाई मिलाई थी जिसकी वजह से रिम का पेट खराब हो जाए। या वो ताजुन का पेट खराब हो जाता है, उसे सारा टाइम से वॉशरूम में ही बताना पड़ता है। इतने में ही जब वो बाहर आता है तो रिम उसके पेट पर हाथ फेरती है और कहती है शायद इससे तुम्हारा स्टमक पेन थोड़ा कम हो जाए बिकॉज जब मेरी मॉम ऐसा किया करती थी। इसके बाद वो ताजुन को हॉस्पिटल भी भिजवा देती है। ताजुन की डाई हार्ट फैन तो इस बात से खुश होती जा रही थी कि अब वो ताजुन के साथ डांस करेंगी और रिम और आयरन का तो कुछ पता भी नहीं है। इसके बाद ताजुन अपनी डाई हार्ट फैन को मैसेज करता है और कहता है कि क्या तुम मेरा एक फेवर करोगी, मुझे पता है तुम मेरी बहुत ही बड़ी फ़ैन हो। यहाँ पर ये सभी उसका मैसेज लेकर तो एकदम एकदम उछलने सी लगती हैं और कहती हैं कि वाह ताजुन ने भी मैसेज किया है, उसकी बात तो माननी पड़ेगी। आफ्टर दैट हम डायरेक्ट इन तीनों को सीधा स्टेज पर देखते हैं जो कि रिम की बैक डांसर बनकर उसके साथ डांस करनी होती है। रिम तो काफ़ी से गा भी रही थी और ये सब कैसे हुआ तो हम बता दें, दरअसल ताजुन चाहता है कि रिम परफॉर्म करे बिकॉज उसने आर्यन को वादा किया था कि वो रिम के साथ परफॉर्म करेगा, पर उसकी हालत जो ख़राब है तो रिम को अकेले ही परफॉर्म करना पड़ेगा ताकि आर्यन से किया हुआ वादा उसका फेल ना हो जाए, इसीलिए रिम इन तीनों के साथ डांस करती है। यहाँ पर परफॉर्मेंस तो बिल्कुल बेहतरीन जाती है, लेकिन इसके बाद इन तीनों के मान सम्मान को जो ठेस पहुँच गई थी और कहती है कि तुमने देखा हमें उसकी बैक डांसर बना दिया और ये मेरे लिए बिल्कुल भी प्राइड की बात नहीं है। इसकी वजह से मुझे इतना गुस्सा आ रहा है कि बस मैं रिम की बच्ची को यहीं पर दो थप्पड़ मारूं।
टाइगल की एक मेंबर का ब्रेसलेट दरअसल उसे मिल नहीं रहा था। इसके बाद वो अंदर स्टोर रूम में जाकर उसे ढूँढने लगती है। इतने में आयरन के डाई हार्ट फ़ैन है, वो उसे रिम समझकर उसे रूम में बंद कर देते हैं। यहाँ पर वो चिल्लाए जा रही थी और कहती है कि प्लीज़ मुझे बाहर निकालो, यहाँ पर मुझे किसने बंद कर दिया? और वो पागल उसे भी डराने में कोई भी कमी नहीं छोड़ते। यहाँ पर उसे भूतों से काफ़ी ज़्यादा डर लगता है। इसके बाद वो चिल्लाने लगती है। भागते भागते उसके पैर में भी चोट लग जाती है। तभी रिम बाहर से आवाज़ सुनती है और इसके बाद वो गेट खोलती है और कहती है, क्या तुम ठीक हो? आफ्टर that वो उस लड़की को बाहर निकाल कर लाती है। दरअसल वो उसकी एक तरह से दुश्मन ही है। रिम कहाँ ऐसी है? इसके बाद वो कहती है कि तुम चिंता मत करो, ये सब कुछ ठीक हो जाएगा। तभी वो कहती है कि तुम किसी को बताना मत कि मैं अंधेरे से डरती हूँ, तुमने मेरी वीकनेस पकड़ ली, ऐसा तो सोचना भी मत। रिम कहती है कि ओके, मैं किसी को भी नहीं बताऊंगी बिकॉज़ मुझे लगता है कि मैं आजकल कई सारे लोगों के सीक्रेट अपने पास छुपा कर रख रही हूँ, तो तुम्हारा भी मेरे पास सेफ रहेगा, इसके लिए चिंता मत करो। आफ्टर that rim pool के पास घूम रही होती है और एम पी थ्री प्लेयर से गाने भी सुन रही थी जो कि उसे ह्यूनवू ने गिफ्ट किया था। इतने में ही साइकिल की दो मेंबर आकर उसे पूल में धक्का दे देती हैं। यहाँ पर वो उसे पूल में धक्का देकर काफ़ी खुश थी और इसके बाद वो कहती हैं कि हमारे पास कैमरा नहीं है। इसके बाद वो कैमरा लेने चली जाती हैं। और बेचारी रिम अभी तक पूल में ही स्ट्रगल कर रही थी। यहाँ पर सब कुछ तो ठीक था पर उसे एम पी थ्री प्लेयर चाहिए था जो कि पूल में गिर गया था। इसके बाद उसे ढूंढने के लिए वो अंदर जाने लगती है। यहाँ पर उसके पैर में थोड़ा दर्द था। इसके बाद वो बाहर भी आने में दिक्कत करने लगती है। अब दैट वो पूल में डूबने भी लगती है बिकॉज़ उसके पैर ढंग से काम भी नहीं कर रहे थे। इसके बाद ह्यूनवू भी देख रहा था। आफ्टर दैट वो पूल में छलांग मारकर हमारी रिम को बचा लेता है और कहता है कि क्या तुम ठीक तो हो? इसके बाद उसे शर्ट पहनने के लिए देता है। यहाँ पर रिम का रोना स्टार्ट हो जाता है बिकॉज़ जो उन लड़कियों ने उसके साथ किया था हरकत उसके लिए काफ़ी मीन थी और उसे इस बात पर रोना भी आ रहा था कि उसके साथ ही क्यों। यहीं पर यूनवू उसे गले लगा लेता है और कहता है कि इट्स ऑल राइट, रोना मत, तो सब कुछ ठीक हो जाएगा, मैं हूँ ना। रिम का रोना बंद हो जाता है। लेकिन यहाँ पर जो टाइगल की दो मेंबर हैं और एक फोटोग्राफर, इन दोनों की फ़ोटो खींच लेता है। तभी वो कहती है कि जल्दी जल्दी फ़ोटो खींचो ना, ये बंदा कौन है जिसने कि रिम की हेल्प की। और इसके बाद इसकी कुछ अलग ही स्टोरी बनेगी। हम वापस रिम और ह्यूनवू पर आते हैं। यहाँ पर ह्यूनवू उसे बाय बोलकर जाने लगता है। ये दोनों एक दूसरे को बाय बोलने के लिए तैयार नहीं थे बिकॉज़ ये दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे थे। यहाँ पर ह्यूनवू को तो सच में सच में रिम से प्यार हो ही गया था। इसके बाद ये दोनों जैसे तैसे एक दूसरे को बाय बोलकर अपने अपने रास्ते चले जाते हैं। रिम की बात करें तो उसे रात में नींद भी नहीं आती और उसे सिर्फ ह्यूनवू के ही सपने आ रहे थे और कहती है कि वाह, ह्यूनवू कितना ज़्यादा हैंडसम है, मुझे पूल में कूद कर बिल्कुल सुपर हीरो की तरह बचा लिया, वो बहुत हैंडसम है। और उसे ऐसा लग रहा था कि शायद उसका ह्यूनवू के साथ आगे कुछ हो सके। सुबह सोशल मीडिया पे फोटो अपलोड हो जाती है जिसमें रिम और वो दूसरा लड़का मतलब हमारे ह्यूनवू साथ था। रिम तो साफ साफ दिख रही थी बट ह्यूनवू की शक्ल उसमें बिल्कुल भी नहीं दिख रही थी और किसी को समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ये बंदा है कौन। इसके बाद सभी उसे घूर घूर कर देख रहे होते हैं। यहाँ पर रिम को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता है। इसके बाद इतने में ही उसे टीचर का बुलावा आ जाता है और टीचर उसे लेकर प्रिंसिपल ऑफिस जाते हैं। यहाँ पर प्रिंसिपल और वो टीचर उसे दोनों ही पूछना स्टार्ट करते हैं कि आखिर तुम उस लड़के के साथ क्या कर रही हो, तुम्हें पता है ना कि स्कूल में डेटिंग अलाउ बिल्कुल भी नहीं है। रिम कहती है कि वो उस लड़की को डेट नहीं कर रही है। तभी टीचर कहती है तो अच्छा क्या हुआ था। इसके बाद वो कहती है कि वो पूल में डूब रही थी इसलिए वो बंदा मुझे बस बचा रहा था। तो वो टीचर कहती है कि ठीक है, हम तुम्हारी बात पर यकीन करेंगे बट पहले हमें उस लड़के से भी बात करना है जो कि तुम्हारे साथ था।
अब रिम ह्यूनवू को तो बुला नहीं सकती और वो बता भी नहीं सकती कि आखिर रिम ही आयरन है, और उसे इस बात की भी थोड़ी तसल्ली थी कि इन्हें पता नहीं चला कि ह्यूनवू ही आयरन है। यहाँ पर टीचर उसे फोर्स कर रही थी कि आखिर तुम मुझे बताओ कि वो लड़का है कौन, लेकिन बेचारी रिम कोई भी जवाब नहीं दे पा रही थी और इसी सस्पेंस के साथ ये पार्ट यहीं पे ख़त्म हो जाता है। सो मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट के साथ। सो तब तक के लिए thank you so much guys for watching.